Hello friends, once again welcome back to your own YouTube channel Learning Need. और जैसा कि आपको पता है कि प्रिपरेशन स्टार्ट हो चुकी है इस वक्त सीटेट और यूपीटेट दोनों की ही, क्योंकि एग्जाम में अब बहुत ही कम समय बचा है और इतने कम समय में आपको बहुत बेहतरीन मार्क्स लेकर आने हैं। पेडागॉजी सेक्शन हम प्रिपेयर कर रहे हैं और 1000 से भी ज़्यादा वीडियो सीटेट के लिए अवेलेबल है चैनल पर। थ्योरी भी आपके चैप्टर वाइज जो सिलेबस अगर आपने ट्रेस किया होगा प्रॉपरली तो उसमें दिया है चैप्टर्स, उसके चैप्टर के हिसाब से, और साथ ही साथ बहुत सारे practice set and mock test available हैं। चलिए स्टार्ट करेंगे बिना टाइम वेस्ट किए हमारा आज का सेशन देखेंगे। 15 क्वेश्चन आपके सामाजिक अध्ययन पेडागॉजी सेक्शन से स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। सारे ही क्वेश्चन आज के अच्छे हैं जैसे सीटेट में आते हैं, ध्यान से देखिएगा। रचनात्मक मूल्यांकन के द्वारा शिक्षक विधि एवं शिक्षार्थी अपने संज्ञानात्मक व्यवहार में सुधार करते हैं। संकल्पनात्मक मूल्यांकन के द्वारा अधिगम की प्रगति और शैक्षिक उपलब्धि का आकलन होता है। तो ये दोनों कथन आपने अच्छे से देख लिए। अब आपको ये बताना है कि इनमें से कौन से कथन सत्य हैं या कौन सा कथन सत्य है। तो कथन एक सत्य है लेकिन दूसरा असत्य है, दोनों कथन सत्य हैं, दोनों असत्य हैं, दूसरा सत्य है, पहला असत्य है। तो यहाँ पे सही उत्तर होता है आपका ऑप्शन नंबर 2, दोनों ही कथन सत्य हैं। भारत में प्रायः यह कहा जाता है कि हम सबको स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करने में असमर्थ हैं क्योंकि सरकार के पास इसके लिए पर्याप्त धन और सुविधाएं नहीं हैं। ऊपर दिए गए कथन को पढ़ने के बाद क्या आप इसे सही मानते हैं? चर्चा कीजिए। ऊपर दिए गए कथन मतलब ये सारी चीज़ें, ये इतना जो हम लोगों ने पढ़ा। सामाजिक जीवन एवं राजनीतिक जीवन नामक NCERT के नागरिक शास्त्र की 7वीं कक्षा की पुस्तक के एक अध्याय को पढ़ने के बाद शिक्षक द्वारा इस प्रश्न को पूछने का निम्नलिखित में से कौन सा एक उद्देश्य नहीं हो सकता। अब आपको समझ में आया कि यहाँ पे आपने जो प्रश्न पढ़ा है ये पूरा चीज़ वो आपके NCERT की बुक में सामाजिक जीवन राजनीतिक जीवन नामक बुक में 7वीं कक्षा की पुस्तक के एक चैप्टर के बाद टीचर ने पूछा बच्चों से। अब ये प्रश्न को पूछने का क्या उद्देश्य नहीं हो सकता है वो बताना है। विद्यार्थियों को भारत की स्वास्थ्य सेवाओं के संदर्भ में कितनी जानकारी हो पाई है? विद्यार्थियों ने किस तरह वृत्तांतों को समझा है? किसी स्थिति से संबंधित अवधारणाओं को विद्यार्थी कैसे स्पष्ट कर पाते हैं? किसी स्थिति के विवरण से निष्कर्ष निकालने व अनुमान लगाने की विद्यार्थी की क्षमता का आकलन करना।
तो यहाँ पे सही उत्तर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर 1, विद्यार्थियों को भारत की स्वास्थ्य सेवाओं के संदर्भ में कितनी जानकारी हो पाई है, ये पता लगाना टीचर का यहाँ पे उद्देश्य नहीं है ऐसा क्वेश्चन पूछने को। उसका उद्देश्य क्या है कि जो भी चैप्टर रहा, जो अध्याय रहा, उसको स्टूडेंट्स ने कितने अच्छे से समझा, ठीक है, उससे संबंधित किसी भी स्थिति से संबंधित अवधारणा को अपने लैंग्वेज में विद्यार्थी कैसे स्पष्ट कर पाएंगे सोच समझ के, ठीक है, कैसे वो निष्कर्ष निकालेंगे किसी स्थिति का, क्या अनुमान लगा सकते हैं, ये सारी चीज़ों का आकलन करना उद्देश्य होगा। सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत अर्थशास्त्र की पाठ्य पुस्तक के निम्नलिखित में से कौन से प्रश्न से वास्तविक जीवन की समस्याओं पर अवधारणाओं एवं विचारों को लागू करने की विद्यार्थी की योग्यताओं का परीक्षण नहीं होता? बताना क्या है कि ऐसे क्वेश्चंस हैं ये जिससे विद्यार्थियों की ये क्षमता कि वो वास्तविक जीवन की समस्याओं या पर विचार कर सकते हैं कि नहीं, ये सारी चीज़ पता लगाने के लिए ये सारे क्वेश्चंस हैं। पर इनमें से एक क्वेश्चन ऐसा है जिससे ऐसा कुछ भी पता लगाया नहीं जा सकता, इसका परीक्षण नहीं हो पाएगा। कौन सा क्वेश्चन है वो? तो देखिए यहाँ पे सही आंसर होता है आपका ऑप्शन नंबर 4, श्रम कानूनों में लचीलापन कंपनियों की कैसे मदद करेगा। तो ये चीज़ जो है वो स्टूडेंट्स के लेवल का पहली बात तो नहीं है, वो इतना नहीं समझेंगे और वो उसको वास्तविक जीवन की समस्या से जोड़कर अपने विचार को लागू इस कॉन्सेप्ट को नहीं कर सकते हैं। बाकी की बात करते हैं, जैसे गांव शहर क्षेत्र के विकास का लक्ष्य क्या हो सकते हैं, ऑब्वियसली वो उनके सराउंडिंग की चीज़ें हैं तो वो उसमें सोच विचार सकेंगे। शहरी क्षेत्र में किस तरह की बेरोजगारी होती है, यहाँ रोजगार में वृद्धि किस प्रकार की जा सकती है, ये भी हमारी डेली लाइफ और हमारे आसपास की चीज़ों माहौल से ही रिलेटेड हो जाता है। यदि आप अपने क्षेत्र के बाजार परिसर में जाते हैं तो उपभोक्ता के रूप में आप वहाँ अपने किन कर्तव्यों का पालन करेंगे, ये भी उनकी रोजमर्रा की ज़िंदगी का एक हिस्सा है। सामाजिक अध्ययन की एक शिक्षिका अपनी कक्षा में विद्यार्थियों को क्षेत्र भ्रमण के दौरान कुतुब मीनार दिखाने के लिए लेकर जाती है, अतः इस भ्रमण हेतु शिक्षिका का उद्देश्य क्या होगा? कुतुब मीनार दिखाने ले जा रही है तो वो क्या, उसका उद्देश्य क्या है? कुतुब मीनार दिखाने के दौरान बच्चों शिक्षार्थियों में अन्य ऐतिहासिक इमारतों से तुलना करने की क्षमता का विकास करना, क्षेत्र भ्रमण पर ले जाकर बच्चों का मनोरंजन करना, कुतुब मीनार के निर्माण एवं इतिहास संबंधी जानकारी का बोध विद्यार्थियों को कराना, या फिर ये सभी। ध्यान रखिएगा, सामाजिक अध्ययन की शिक्षिका है वो। तो देखिए यहाँ पे सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, कुतुब मीनार दिखाने के दौरान बच्चों शिक्षार्थियों से अन्य ऐतिहासिक इमारतों से तुलना करने की क्षमता का विकास करना। ठीक है, ये तो है कुतुब मीनार के निर्माण और इतिहास संबंधी जानकारी तो कैसे दी जाती है बच्चों को, नॉर्मली लेक्चर मेथड से ही दे दी जाती है, स्टोरी मेथड से दे दी जाती है स्कूल में। ठीक है, कि किसने बनवाया था, क्या कब बनवाया था, ये सारी चीज़ें जो इसकी हिस्ट्री जो है, है ना, वो चीज़ें उसे दी जाती है। अब दिखाने से क्या होगा कि बच्चे उसको प्रैक्टिकली देख पाएंगे, और भी जो इमारतें हैं अगर उन्होंने देखी होगी या नहीं भी देखी होगी तो उनमें क्या डिफरेंस है, वो कैसा है, ये कैसा है, बहुत सारी चीज़ें जब वो प्रैक्टिकली देखेंगे तो समझ पाएंगे, जो कि कक्षा में लेक्चर मेथड से बताना ज़्यादा सुटेबल नहीं होगा। मान लीजिए कि आप दोपहर के भोजन अवकाश के बाद सामाजिक अध्ययन शिक्षण के दौरान पाती हैं कि कक्षा के बच्चे विद्यार्थी पाठ में रुचि नहीं ले रहे। जनरली लंच के बाद जो है बच्चे इंटरेस्ट नहीं लेते हैं पढ़ने में। ऐसी परिस्थिति में आप क्या करेंगी? पाठ को रोचक बनाने हेतु बहुआयामी अनुदेशनात्मक सामग्री का उपयोग करेंगी। शिक्षार्थियों को डांट कर कक्षा में सक्रिय रहने हेतु विवश करेंगी। पाठ को बीच में ही रोककर बच्चों के मनोरंजन हेतु उन्हें कोई कहानी अथवा चुटकुला सुनाएंगी। सभी बच्चों को कक्षा के बाहर ले जाकर कुछ समय उन्हें खेलने देंगी ताकि वह बाद में पाठ में रुचि ले सकें। तो यहाँ पे जो सबसे सुटेबल होगा कि पाठ को रोचक बनाने के लिए बहुआयामी अनुदेशनात्मक सामग्री का प्रयोग करना, ना कि डांटना निगेटिव हो जाता है, चुटकुला सुनाने लगना, ये कोई बात नहीं हुई है ना, बहुत टाइम इसमें वेस्ट हो जाता है। और सभी बच्चों को कक्षा से बाहर लेकर कुछ समय खेलने दें। क्यों खेलने दें? ये हमारा एक हमें चक्र या पीरियड मिलता है पढ़ाने के लिए, तो उसमें इस तरह से आप डेली डेली बच्चों से मतलब बच्चों के स्पोर्ट्स नहीं करा सकते हैं, इससे बहुत समय नष्ट होगा। सामाजिक विज्ञान शिक्षण के दौरान कक्षा 8 की शिक्षिका अपनी कक्षा के विद्यार्थियों को समाचार पत्र से मौसम की रिपोर्ट संबंधी लगातार पिछले 5 दिनों की रिपोर्ट एकत्र करने और उन्हें अपनी नोटबुक में चिपकाने का कार्य सौंपती है। न्यूज़पेपर में आती है ना मौसम संबंधी जानकारी जो आती है, वो बोलती है पिछले 5 दिन की रिपोर्ट एकत्रित करो, कटिंग एकत्रित करो, अपनी कॉपी में चिपकाओ। तो ये गतिविधि के द्वारा वह क्या करना चाहती है? मौसम के तत्वों संकेतों के चित्र एकत्रित करवाना चाहती है, मौसम और जलवायु की संकल्पना संबंधी अवधारणा को स्पष्ट करना चाहती है, मौसम के तत्वों पर आधारित वर्कशीट बनाना चाहती है, या बच्चे शिक्षार्थियों को व्यस्त रखना चाहती है। तो यहाँ पे सही उत्तर जो इस प्रश्न के लिए होता है वो क्या हो जाता है कि मौसम और जलवायु की संकल्पना संबंधी अवधारणा को स्पष्ट कराना चाहती है।
कक्षा 7 की अध्यापिका अपनी कक्षा के विद्यार्थियों को समाज में व्याप्त जाति संरचना की अवधारणा स्पष्ट करना चाहती है। इस हेतु उसे किस प्रकार की विषय वस्तु का चयन करना चाहिए? फटाफट से देख लीजिए। सभी विद्यार्थियों को अधिक से अधिक अपने आस पड़ोस के लोगों से जाति संबंधी ज्ञान प्राप्त करने को कहेगी। ऐसी विषय वस्तु का चयन करेगी जिससे किसी समुदाय विशेष की अवहेलना न हो। सभी विद्यार्थियों से उनकी जाति पूछकर बच्चों का ज्ञान स्पष्ट करेगी, या इनमें से सभी कथन सही हैं। बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक होता है ये, जब से रिलीजन, कास्ट, इससे रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं तो उसे क्लियर करने के लिए हमें ऐसे चीज़ें यूज़ करनी पड़ती है, ऐसे तरीके यूज़ करने पड़ते हैं कि किसी भी समुदाय विशेष या किसी भी पर्टिकुलर जाति विशेष की अवहेलना भी ना हो, उन्हें बुरा भी ना लगे। ठीक है, तो यहाँ पे सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर 2। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? उत्तर रेलवे नई दिल्ली, उत्तर पश्चिमी रेलवे मुंबई वीटी, पूर्व मध्य रेलवे हाजीपुर, मध्य रेलवे मुंबई। तो यहाँ पे सही उत्तर होता है आपका ऑप्शन, क्योंकि क्वेश्चन निगेटिव है, सही आंसर होता है आपका ऑप्शन नंबर 2, उत्तर पश्चिमी रेलवे एक्चुअली जयपुर में, मुंबई वीटी में नहीं है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। देश का सर्वश्रेष्ठ प्राकृतिक बंदरगाह है कौन सा? चेन्नई, विशाखापत्तनम, कोचीन, तूतीकोरिन। सही उत्तर होता है आपका ऑप्शन नंबर 2 विशाखापट्टनम। निम्न में से कौन सा संवैधानिक निकाय नहीं है? सही उत्तर होता है 1 और 3 दोनों, यानी कि योजना आयोग और राष्ट्रीय विकास परिषद दोनों ही। अब जो क्वेश्चन है ना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, उसको अच्छे से देखिएगा, मतलब मैं पढ़ के सुना रही हूँ, आपको सिर्फ सुनना है ध्यान से और समझना है चीज़ को। रश्मि एक टीचर का नाम है, ठीक है। जिन लोगों से पहली बार मिलती है उनसे उनका उपनाम पूछने की उसकी आदत है। बहुत लोगों में ये हैबिट होती है, किसी से मिलते हैं तो बहुत इंटरेस्ट होता है उनका सरनेम क्या है ये जानने का, ठीक है। उसे भारतीय समाज की वर्ण व्यवस्था में उस संबंधित व्यक्ति को रखना होता है। जो भी कास्ट रिलीजन्स होते हैं तो उसका मतलब होता है कि कौन किस कास्ट का है, और जो अपने कास्ट का होता है उस चीज़ उनको वो ज़्यादा प्रेफरेंस देती है। जाति पहचान के बारे में पूछने पर लोगों में बहुत नाराज़गी थी, हालांकि उन्होंने प्रकट रूप से इसे अभिव्यक्त नहीं किया। जिससे पूछेगा तो उन्हें बुरा लगेगा, लेकिन नॉर्मली कोई व्यक्त नहीं करता है कि हमें बुरा लगा। चीज़ें तब और जटिल हो जाती हैं जब वह भारत के किसी दूसरे हिस्से या क्षेत्र के व्यक्ति से मिलती है। अब भारत के किसी दूसरे क्षेत्र या व्यक्ति से मिलेगी तो उनके अलग अलग अजीब अजीब से उपनाम होते हैं, सरनेम होते हैं। तो ऐसे में यदि व्यक्ति अपना उपनाम भी बता देता है, वह उसके जाति स्तर के बारे में पता नहीं लगा पाती कि ये कौन, मतलब ये सरनेम कौन सी कास्ट में आता है, वो नहीं समझ पाती है।
दुनिया को देखने का रश्मि का यह नजरिया उसके अनुसार उसके शिक्षण अधिगम संपादन प्रक्रिया को प्रभावित नहीं करता। उसका कहने का मतलब है कि ठीक है, हम ये जो चीज़ है इसका हमारी पढ़ने पढ़ाने इन सब चीज़ों से कोई लेना देना नहीं है। और वह कहती है कि यह उसके प्राथमिक समाजीकरण का एक हिस्सा है और वह इसमें कुछ नहीं कर सकती। भाई हम ऐसे ही हमने रहे हैं हमेशा, ये हमारी एक नॉर्मली प्राथमिक समाजीकरण विकास जो हमारा हुआ है उसका हिस्सा है, तो इसमें हम कुछ नहीं कर सकते, हम ऐसे ही हैं, that much. ठीक है, अब ये चीज़ आपने समझ ली। अब इस पे बेस्ड आपको दो क्वेश्चन के आंसर देने हैं। रोष नाराजगी उचित है क्योंकि शिक्षिका की अभिवृत्ति, आगे आपके ऑप्शन, विशुद्ध रूप से व्यक्तिगत पूर्वाग्रहों पर आधारित है, इसका साफ संकेत है कि इसमें पैदा हुई रूढ़िबद्धताएं गलत नहीं है, सामाजिक, राजनैतिक और आर्थिक असमानताओं को जारी या कायम रखती है, समाजीकरण की आवश्यकता को उजागर करती है। क्यों इसके लिए नाराजगी उचित है उनकी इस आदत के लिए? क्योंकि ये सामाजिक, राजनैतिक और आर्थिक असमानताओं को जारी रखती है, कायम रखती है। ये चीज़ें फिर ऐसे में तो कभी नहीं खत्म होगी अगर सब लोग ऐसा ही सोचने लगे तो। प्राथमिक समाजीकरण है, अभी उसने क्या कहा था लास्ट लाइन में कि ये मेरी प्राथमिक समाजीकरण का हिस्सा है, मैं इसमें कुछ नहीं कर सकती। तो ये प्राथमिक समाजीकरण का मतलब क्या है? शुरुआती उम्र में परिवार और मित्रों से सीखना, किशोरावस्था के दौरान समाज से सीखना, याद करना और शिक्षकों का अनुसरण करना, या प्राथमिक स्तर पर सामाजिक संपर्क। तो ये होता है आपका ऑप्शन नंबर 1, शुरुआती उम्र में जो भी हम परिवार और मित्र से सीखते हैं, समाज से सीखते हैं, अपने आसपास के वातावरण या लोगों से सीखते हैं, उसे प्राथमिक समाजीकरण कहते हैं। तो क्योंकि स्टार्टिंग में उन्होंने यही सीखा है इसलिए वो लाइफ टाइम उनका वैसे उसी को फॉलो कर रही हैं। राज्य का मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है? सही उत्तर होता है इसके लिए आपका ऑप्शन नंबर 1, विधानसभा। मूल्यांकन निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। यह प्रक्रिया छात्रों की औपचारिक शैक्षिक उपलब्धि से अधिक संबंधित है। यह व्यक्ति के विकास में अधिक रुचि रखती है। यह व्यक्ति के विकास को उसकी भावनाओं, विचारों, क्रियाओं तथा वांछित व्यवहार परिवर्तनों के रूप में संबंधित करता है। बस ये बताना है कि कथन किसका है। तो यहाँ पे ये कथन है MP मफात का, तो ये सही आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर 1। सो ये आज के क्वेश्चन थे। I just hope you like. If you like, don't forget to like, share and subscribe. So thanks for watching, keep studying and bye bye.